गाइस, क्या आपने भी पापा से पैसे मांगे थे smartphone खरीदने के लिए? मैंने भी मांगे थे। और यहाँ पर सारे लेजेंड समझ गए होंगे, और जिनको नहीं समझ आया मैं बताता हूँ आपको। मेरे साथ यही हुआ था जो आपके साथ हुआ था।
गजब बेइज्जती है।
तो फाइनली काफी सारी मशक्कत करने के बाद पैसे तो मिल गए, लेकिन ये नहीं समझ में आ रहा है कि आखिर मेरे लिए यानी कि आपके लिए कौन सा smartphone सही रहेगा। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आपके लिए आखिर कौन सा smartphone सही रहेगा, कौन से smartphone को आपको बाई करना चाहिए या नहीं। तो वीडियो में बने रहिएगा इन तक, और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और आप
बन चार जन जब करेंगे तेरी बुराई तब समझ जाना कि तू बेटा मचा रहा है तब भाई ओ भाई दाई या बाई तुम काहे को जाए जब जाना आगे है तो।
सो गाइस, तो आपने YouTube पर या फिर कहीं भी काफ़ी सारी वीडियो देखी होंगी और उसमें लोग आपको बताते हैं कि आप एक चेकलिस्ट बनाइए, यानी कि एक नोट बनाइए कि आपको फ़ोन में क्या क्या चाहिए। अरे भाई, आप पहले अपना बजट सिलेक्ट कर लीजिएगा, आपका बजट कितना है, आप उस बजट में आपको अपना देखना है फ़ोन में कि आपको क्या क्या चाहिए। पहले ही आपको चेकलिस्ट नहीं बनाना है कि हाँ मेरे को फ़ोन में ये ये चाहिए। पहले आप अपना प्राइस यानी कि बजट अपना सिलेक्ट कर लीजिए कि हाँ हमको इस बजट में फ़ोन खरीदना है, और फिर आप चेकलिस्ट बनाइए कि आपको फ़ोन में क्या क्या चाहिए। तो गाइस, तो फाइनली अपना बजट सिलेक्ट करने के बाद लाइक आपको फोन कितने प्राइस रेंज में चाहिए, 15,000 के रेंज में, 20,000 के रेंज में, या फिर 25, 30, जो भी आपका बजट है वो सिलेक्ट करने के बाद फाइनली आप खुद से जो है सोचिए कि आप फोन किस लिए खरीद रहे हैं, मतलब कि आपको फोन में क्या क्या करना है। तो कुछ लोग होते हैं जिनको कि कैमरा वाला, एक अच्छा कैमरा वाला फोन चाहिए होता है, तो अभी तो 108 मेगापिक्सल तक कैमरा वाले smartphone आ गया है। आप उन सारे smartphone पर ध्यान दीजिए। अगर आप एक गेमर हैं, आप अच्छा खासा मोबाइल में गेमिंग करने के लिए फोन खरीद रहे हो तो एक अच्छा प्रोसेसर पर ध्यान दीजिए। जिस फोन में आपको एक अच्छा प्रोसेसर मिलता है आप उस फोन को बाई करने पर ध्यान दीजिए। और कुछ लोग नॉर्मल यूजर होते हैं, नॉर्मल यूजर्स के लिए लेते हैं, तो पहले आप ये कंफर्म कर ले कि आप किस लिए smartphone बाई कर रहे हैं। काफी सारे लोग यहीं पर गलती करते हैं, जाते हैं मार्केट में या फिर ऑनलाइन कोई भी फोन बाई कर लेते हैं, इनको यही पता है तो हमको फोन में क्या करना है। पहले आप कंफर्म कर लीजिए कि हमको फोन में क्या करना है, फिर आप फोन बाई कीजिए। तो चलिए आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं। अगर आप इसके smartphone बाई कर रहे हैं तो ये चीज़ smartphone में होना ही होना चाहिए। मतलब आप एक नॉर्मल यूजर भी हैं फिर भी आपके smartphone में ये सारी चीज़ का होना इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो सबसे पहले बात करते हैं फोन की परफॉर्मेंस के बारे में, क्योंकि फोन का परफॉर्मेंस ही इंपॉर्टेंट होता है, सबसे इंपॉर्टेंट होता है, वही मेन फोन को चलाने का काम करता है। तो आप एक अच्छा प्रोसेसर वाला smartphone पर ध्यान दीजिए। अगर आपका फोन का प्रोसेसर जब अच्छा नहीं रहेगा तो फोन बिल्कुल भी बेकार रहेगा। तो आप कोशिश कीजिए कि एक अच्छा प्रोसेसर वाला smartphone ले। और दूसरे नंबर पर जो आता है डिस्प्ले की क्वालिटी। आप जो है smartphone अपना जब लीजिएगा तो दिन भर आप चलाइएगा तो मेन इंपॉर्टेंट करता है डिस्प्ले ही। अगर डिस्प्ले का क्वालिटी अच्छा नहीं रहेगा तो आपको बिल्कुल भी मजा नहीं आएगा। तो सबसे पहले आप देखिए कि एक फुल HD plus resolution वाला डिस्प्ले लें, जिसमें कि एटलीस्ट 90 हर्ट्ज तो रिफ्रेश रेट ही होना ही चाहिए। मतलब 90 हर्ट्ज से कम नहीं, 90 हर्ट्ज से ऊपर ही होना चाहिए। एक 90 हर्ट्ज वाला रिफ्रेश रेट होना ही चाहिए। और ब्राइटनेस की बात करें तो 1600 निट्स तक का ब्राइटनेस कम से कम होना ही होना चाहिए, ताकि आप बाहर भी जाए, धूप वगैरह में फोन चलाएं तो आपका स्क्रीन विजिबल रहे, वहां पर आपको कोई दिक्कत नहीं आए।
और कैमरा की बात करते हैं तो आपके फ़ोन में एटलीस्ट अभी के डेट में मतलब 64 मेगापिक्सल का मिनिमम कैमरा तो होना ही होना चाहिए। वे मैटर नहीं करता है कि ट्रिपल कैमरा है या फिर क्वाड कैमरा है, सिंगल कैमरा भी रहेगा तो आपका अच्छा चलेगा smartphone, आपको उसमें भी कोई दिक्कत नहीं आएगा। लेकिन एटलीस्ट 64 मेगापिक्सल का कैमरा होना ही होना चाहिए। और फ्रंट में सेल्फी की बात करें तो 16 मेगापिक्सल का सेल्फी होना ही होना चाहिए, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रखता है। और बैटरी की क्वालिटी की बात करें, जब आप फोन को चलाइएगा तो बैटरी कंजप्शन भी वहां पर चाहिए, तो बैटरी की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा चाहिए। एटलीस्ट आपको 5000 mAh का बैटरी चाहिए ही चाहिए और उसके चार्जिंग करने के लिए आपको 18 वाट का चार्जर चाहिए ही मतलब चाहिए। ये सारी चीज़ इंपॉर्टेंट है। कम से कम आपके फ़ोन में 64 मेगापिक्सल का कैमरा होना चाहिए या फिर जो है 5000 mAh का बैटरी, 18 वाट से कम का चार्जर नहीं, 18 वाट से ऊपर का चार्जर होना ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये सारा कुछ मैंने आपको बता दिया। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आप एक अच्छा smartphone बाई करके आएंगे, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगा। मेरे से काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि भाई एक smartphone बता दो कि इस प्राइस रेंज में smartphone बता दो कोई बढ़िया रहेगा। तो I hope कि आप अब खुद से क्लियर अपना डाउट कर पाएंगे कि आपके लिए कौन सा smartphone रहेगा कौन सा नहीं रहेगा। तो मैंने तो आप लोग को सब कुछ बता दिया। तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल का कंटेंट सही लगा हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।